सावनेर पांढुर्णा रोड पर स्थित हेटी शिवार में नर तेंदुआ मृत अवस्था में दिखाई पड़ने पर हड़कंप मच गया तथा मृत तेंदुए को देखने हेतु भीड़ उमड़ने लगी है।
चार मार्च सुबह ग्यारह बजे के करीब सावनेर पांढुर्णा रोड स्थित हेटी शिवार में एक नर तेंदुआ मृत अवस्था में होने की खबर सावनेर थानेदार मारुति मुलुक और हित ज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ को लगते ही वन परिक्षेत्र खापा और कलमेश्वर को उक्त घटना की जानकारी देकर घटनास्थल पहुंचे और उक्त वन परिक्षेत्र कलमेश्वर वन विभाग के अंतर्गत आने से कलमेश्वर वन परिक्षेत्र अधिकारी नौकरकर भी अपने दल बल के साथ घटनास्थल पहुंचकर घटनास्थल पंचनामा कर मृत तेंदुए का शव विच्छेदन हेतु पशु चिकित्सालय सावनेर रवाना कर आगे की जांच कर रही है। ज्ञात हो कि कलमेश्वर वन परिक्षेत्र के नीलगांव, बोरगांव, तेलगांव, हेटी सहित केलवद वन परिक्षेत्र के रायबासा, बिड़गांव, जटामखोरा, खापा वन परिक्षेत्र के कोदेगांव, बड़ेगांव आदि क्षेत्रों में पिछले करीब एक वर्ष से तेंदुए की उपस्थिति की शिकायत प्रत्यक्षदर्शी किसान भाइयों ने कर उक्त तेंदुए को पकड़कर घने जंगल में छोड़ने की मांग नियमितता से की थी। लेकिन उस वक्त तीनों ही वन परिक्षेत्र के जवाबदार अधिकारी कर्मचारियों ने ध्यान नहीं दिए जाने का आरोप इस अवसर पर किसान भाइयों ने वन अधिकारियों पर लगाया। वहीं 4 मार्च 2024 को उजागर हुई इस घटना में उक्त तेंदुए की मौत कैसे हुई, यह तो शव विच्छेदन के बाद ही पता चलेगा कि उसकी मौत को किसी शिकारी ने अंजाम दिया या खेतों में लगे बाढ़ को करंट लगने से हुई या किसी अज्ञात वाहन की चपेट में आने से उसकी मृत्यु हुई। फिलहाल मृत तेंदुए की शव विच्छेदन रिपोर्ट आने पर ही स्थिति स्पष्ट होने की बात कलमेश्वर वन परिक्षेत्र अधिकारी नौकरकर ने कही। मृत तेंदुए का शव हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़, अभिषेक भगत, अभिषेक सातपुते, ग्राम हेटी के पुलिस पाटिल गहरवार आदि की सहायता से पशु चिकित्सालय सावनेर रवाना करने में सहयोग दिया। सावनेर से INBCN news के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।